कि नमस्ते बच्चों मैं दुर्गादास वाल विद्या मंदिर उच्छे माध्यमिक विद्या लेकिए लर्निंग प्लेट पार्ण से आज सब का स्वाधत करता हूं वेदी गनित प्रात्मिक इस्तर आधम जो पटेंगे वह सुत्र निकलम विद्य से गुणा करना जब दुनों विचलन रिनात्मक में हो मानस में एक उदार्ण से समझेए छे गुणा नोँ संकीत अधार दस आधार बराबर दस संक्या छे संक्या छे का विचलन संक्या छे का विचलन बराबर मानस के चार संक्या नो का विचलन बराबर माइनस का एक यहाँ पर दिख लीजिए माइनस चार और माइनस एक दो इसके फक्स बना लीजिए दायाँ फक्स और बायाँ फक्स दूसरा कदम क्या करना है दूसरा चरण विचलनों का गोना विचलनों का गोना चार माइनस एक बराबर चार ओ यह दायाँ फक्स है यह बायाँ फक्स है ओ दायें फक्स में लिखेंगे तो लिख लीजिए यहाँ बर मानस चार गोना मानस एक इस तरह फक्स को बायें फक्स बायें फक्स में बायें फक्स में चे मानस एक लिख दीजिए यह नो मानस चार लिख दीजिए दूनों का मान बराबर आएगा चे मानस एक बायें फक्स में चे मानस एक बराबर पांच लिखेंगे चे मानस एक लिख दीजिए इसका मान पांच हम निचे लिख दीगे लिख देंगे इसको सर्ड़ करने पर आता है चार और इसको सर्ड़ करने पर आता है पांच इन दोनों संक्याओं में से तिर्ची संक्या को अटा कर संक्या के पांच में लिख लिजिए अभिस्टर उतर बराबर चोवन है यहां तक आपको अच्छी तरे समझ में आ गया होगा यहां पर छे से एक कम करेंगे पांच नो में चार करम करेंगे पांच यह इसे थी यहाँ पर कोई वर्सा भी मान लिख सकते हो चैमें से गटा दिया पांज और इनका जो गुणा है माइनस और माइनस का गुणा पलस में आता गुणा में लिसान परिवर्तन समली जीए गुणन संक्रिया में चिहन परिवर्तन गुणन संक्रिया में चिहन परिवर्तन गुणन संक्रिया में चिहने परिवर्तन माण लिजिए दुनो से गए मानिस कीए तो पलस में उतराएगा दुनो से गए पलस कीए तो पलस में आएगा दोनों चीने समान हो तब प्लस माइगा एक संक्या माइनस किये एक प्लस किये तब माइनस माइगा पहली प्लस किये संक्या और दूसरी माइनस किये तो माइनस माइगा यानि यहां पर दोनों चीने अलग अलग है यहां पर दोनों चीने अलग अलग होने पर मानिस नाएगा यहां दोनों चीने समान है यहां दोनों चीने समान है तो प्लस नाएगा यह गुनन सक्रिया में चीने परिवर्तन का नियम है ये आप अपनी कोपी में नोट रूप में लिखना है और एक S.I.E. उदान जिन में विचलन डिनात्मक हो दसे या संक्या कम लेकर विचलन डिनात्मक हो उस संक्या को लिखकर आप अपनी कोपी में सरल करना एक दूसा उदान और बता रहा हूं जिसमें सुत्र निकलन विद्धी से गोना करना है तोड़ी बड़ी संक्या है पंद्रे गोना सत्रे पंद्रे और सत्रे संक्यत आदार दस आदार बराबर दस संक्या है पंद्रे का विचलन बराबर प्लस के पाँच संक्या सत्रे का विचलन बराबर प्लस के साथ यहां तक आप समझ में आगे होगे यहां पर विचलन लिख दीजे इसका पंद्रे का पाँच विचलन और सत्रे का साथ विचलन दो बहा कर लिजे बायां और दायां बक्स अब दूसरा स्टेप दूसरा कदम विचलनों का गुणा विचलनों का गुणा बराबर प्लस के पाँच गुणा प्लस के साथ बराबर पेंतीस लिखेंगे दाये पक्स में पांच गुणा प्लस के साथ तीसरा तीसरा चरण तीसरी प्रक्रिया बाएं पक्स में बाएं पक्स में आप इन तीरिया के सरल कर लें पंद्रेयर साथ बाईस सत्रेयर पांच बाईस दूनों का मान बराबर होगा पंद्रेयर प्लस साथ लिखेंगे पंद्रेयर प्लस साथ लिखेंगे इसे बाएं पक्स में पंद्रेयर प्लस साथ लिख दीजिए इनको सरल करने पर यहां पर आएंगे पैंटीस दूनों से क्या प्लस के इसले प्लस के पैंटीस आएंगे और यहां पर Jeśli Sinkhya है की बाइस यहां तक भात आपको समझ में आभी होगी अब यहां पर द्यान दीजिए यहां पर होगी 35, Adar 10 यह जो तीन Sinkhya है वो बाइस ने जुड़ेगी अधार दिस में एक सुन्य होने के कारण दाएं पक्स में एक अंक रखेंगे एक अंक कौन सा है पांच रखेंगे अंक तीन को अंक तीन को बाएं पक्स में ले जाएंगे बाएं पक्स में ले जाकर बाइस में जोड़ेंगे बाइस में योग करेंगे तो यहां पर यह संख्या इजर चली जाएगी बाइस फ्लस तीन और संख्या पांच रह जाएगी अभी संख्या को जोड़ लिजे 25 और पांच और तिर चलाएं अटा कर संख्या को पास में लेग लिजे 255 अभी स्टे उत्र बराबर 255 आप इसी शंख्या के आश्बास की संख्या लेकर इसी उदारन की तरह आप अपनी कोपी में एक परसन को सरल करना इस सब को अपनी कोपी में भी उतारना आप घर पर रहें सुरक्षित रहें स्वस्त रहें दन्यवाल प्रुट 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 झाल